हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का मेरे YouTube channel Sri Art Gallery में। दोस्तों, आज के टॉपिक में मैं आप लोगों के समक्ष एलटी अर्थात उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा जो 2018 में lt grade teacher की जो वैकेंसी आई थी, उसमें कला के जो भी कैंडिडेट थे उनकी शैक्षिक अर्हता को लेकर तमाम विवाद सुलझने के नाम नहीं ले रहे हैं। क्या है पूरी शैक्षिक योग्यता और किसके लिए इनको जो नौकरी के कगार पे खड़े हैं और उनको भी इस joining से रिजेक्ट किया जा रहा है या joining इनको क्यों नहीं दी जा रही है। प्रदेश में राजकीय कॉलेजों में और अशासकीय कॉलेजों में जिन अध्यापकों की नियुक्ति होती है वो दो प्रोसेस से होता है। एक जो राजकीय कॉलेजों में अध्यापकों की नियुक्ति होती है वो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के माध्यम से किया जाता है और दूसरा जो अशासकीय माध्यमिक विद्यालयों में टीचरों की जो नियुक्ति होती है वो माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के द्वारा होता है। इन दोनों विभागों में, इन दोनों आयोगों में शैक्षिक अर्हता में भिन्नता होने के कारण तमाम चयनित कैंडिडेटों को इस वैकेंसी से हाथ धोने के कगार पर पड़े हुए हैं। अर्थात परीक्षा भी क्वालिफाई होने के बाद भी इनकी शैक्षिक अर्हता में अंतर होने के कारण इनको joining में काफ़ी दिक्कतें हो रही हैं और अंततः ये फाइनली कटाव पर इस मुकाम पर पहुँचे हुए हैं कि अब इनका और भी जो भी कैंडिडेट इनकी शैक्षिक योग्यता को पूर्ण कर चुके हैं उनके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन भी हो चुके हैं। जो कैंडिडेट परीक्षा में सेलेक्ट हो चुके हैं परंतु उनकी डिग्री में विवाद होने के कारण उन्हें डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन से रोका जा चुका है और उनकी नौकरी पर तमाम प्रकार की संकटें खड़ी हुई हैं। तो क्या है पूरी सत्यता, आइए हम लोग देखते हैं। जैसा कि आप लोगों को बताना चाहते हैं कि ये न्यूज़ सिर्फ हम एल टी जी आई सी के कला के शैक्षिक अर्हता के बारे में चर्चा करेंगे और क्या है पूरी सत्यता आज के न्यूज़ में, आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं आज के न्यूज़ में जो एल टी जी आई सी के कला की शैक्षिक अर्हता को लेकर जो अंतर देखने को मिल रहा है उसी के परिप्रेक्ष्य में आज कुछ न्यूज़ निकल के आई है जो कि मैं आप लोगों के समक्ष बताना चाहता हूं। आप सभी लोग जानते हैं कि एल टी जी आई सी और माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड और उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के जो कला की जो समान पाठ्यक्रम होने के कारण परंतु इनके शैक्षिक अर्हता में अंतर होने के कारण ये तमाम जो कैंडिडेट सेलेक्ट हैं वो आज वंचित होने के कगार पर पड़े हुए हैं। क्या है पूरी सत्यता, आइए देखते हैं। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि पाठ्यक्रम समान है परंतु अर्हता में अंतर है। कला विषय में चयन बोर्ड और यूपीएससी के भर्ती मानकों के अंतर में फंसी नौकरी। आप सभी लोगों को इसके पहले भी मैं अवगत करा चुका हूं। और आज जो है कि अर्हता की जो मांग है उसको लेकर जो कैंडिडेट अपने बातों को लोक सेवा आयोग और हाई कोर्ट के समक्ष इस बात को रख चुके हैं। दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि अशासकीय विद्यालय हो या राजकीय विद्यालय, दोनों जगह पाठ्यक्रम एक समान है, लेकिन इन पाठ्यक्रमों को पढ़ाने के लिए शिक्षकों की जो अर्हता अलग निर्धारित की गई है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड और उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, जिसको हम यूपीपीएससी की ओर से कला विषय के लिए निर्धारित अर्हता में अंतर से विवाद बढ़ता जा रहा है और बड़ी संख्या में चयनित होने के बाद भी अभ्यर्थी नौकरी से वंचित हो रहे हैं। एलटी समर्थक मोर्चा की मांग है कि जिन जब पाठ्यक्रम एक समान है तो अर्हता भी समान होनी चाहिए, साथ ही साथ जिन अभ्यर्थियों का चयन हो चुका है उन्हें नियुक्ति मिलनी चाहिए। अशासकीय विद्यालयों में शिक्षकों की भर्ती माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड करता है और राजकीय विद्यालयों में एलटी ग्रेड शिक्षकों की भर्ती उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग करता है। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने सहायक अध्यापक कला पद के लिए जो अर्हता निर्धारित कर रखी है उसके अनुसार प्राविधिक कला से इंटरमीडिएट एवं सामान्य स्नातक होना चाहिए। वहीं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने जो अर्हता निर्धारित की है उसके तहत ललित कला से स्नातक यानी बीएफए अर्थात बैचलर ऑफ fine art और बीएड की डिग्री होनी चाहिए अथवा drawing painting से स्नातक और बीएड की डिग्री होनी चाहिए, जो लोक सेवा आयोग निर्धारित करता है कला के शैक्षिक अर्हता को। साथ ही साथ अर्हता के विवाद के कारण माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड और उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से चयनित अभ्यर्थियों को अब बाहर का रास्ता दिखाया जा रहा है। अभ्यर्थी सवाल उठा रहे हैं कि जब पाठ्यक्रम एक समान है तो अर्हता में अंतर क्यों? माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड से निर्धारित अर्हता का विवाद न्यायालय तक पहुंच चुका है। वहीं राजकीय विद्यालयों के लिए सहायक अध्यापक कला के चार सौ अड़सठ पदों के लिए उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग चयनित अभ्यर्थियों में से तकरीबन ढाई सौ अभ्यर्थी अर्हता के विवाद के कारण दौड़ से बाहर हो गए हैं। चयन बोर्ड और लोक सेवा आयोग की ओर की परीक्षाओं में एक ही पद के लिए निर्धारित अलग-अलग अर्हता में उलझे अभ्यर्थियों को अब कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा है। अर्हता में विरोधाभास है। एलटी समर्थक मोर्चा के संयोजक बिक्की खान का कहना है कि माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड से अहर मान्यता है वह आयोग की परीक्षा के लिए अनर्ह है और लोक सेवा आयोग ने जो अर्हता निर्धारित कर रखी है वह चयन बोर्ड की परीक्षा के लिए अनर्ह है। अभ्यर्थियों की मांग है कि जिस तरह अशासकीय और राजकीय विद्यालयों में एक समान पाठ्यक्रम है उसी प्रकार अर्हता भी एक जैसी होनी चाहिए। तो दोस्तों, ये आप लोगों के समक्ष कुछ न्यूज है। जिन कैंडिडेटों का सिलेक्शन हो चुका है एल टी जी आई सी में, परंतु इनकी अर्हता को लेकर जो तमाम विवादें फंसी हुई हैं वो लोक सेवा आयोग के माध्यम से वो इनको त्वरित निराकरण करना चाहिए और जो सेलेक्ट कैंडिडेट हैं उनको तुरंत ज्वाइनिंग भी देना चाहिए। अगर दोस्तों इनकी विवाद थी तो इन्होंने इस फॉर्म को फिलअप क्यों करवाया? इसका सारा दायित्वदार लोक सेवा आयोग के ऊपर जाता है। अगर आपने शैक्षिक अर्हता को बाउंडेशन किया था तो आप लोग इनके फॉर्म को क्यों अप्लाई करवाए? और जब आप लोगों ने फॉर्म अप्लाई कराए, आप लोगों ने एडमिट कार्ड अप्लाई कराए और इनके बैठने के लिए पूरी व्यवस्था भी कराए और आपने एग्ज़ाम में इनको मौका दिया, तो आप इस कैंडिडेटों को जो चयन हो चुके हैं उनको आप फिर से क्यों रोक रहे हैं? इसलिए आयोग को परीक्षार्थियों के परिप्रेक्ष्य में यह निर्णय लेने वाली बात है। और जिनके माध्यम से संयोजक विकी खान जी ने जिन बातों को अभ्यर्थियों के परिप्रेक्ष्य में इन बातों को, मुद्दाओं को बहुत मार्मिकता से उठाया है, इसके समर्थक में उन कैंडिडेटों को इनके सदर आभारी होना चाहिए। जिस प्रकार से ये कड़ी चुनौतियों का सामना करते हुए इनके परिप्रेक्ष्य में मांग को उठाते हैं, ये अपने आप में एक सराहनीय कार्य है। और वंचित कैंडिडेटों को ये तमाम विवादों से उलझाने के साथ साथ ये उनकी तमाम आयोगों की मनमानी को, रवैया को बरकरार रखते हुए इनकी ओर से मांग करते हैं। इसलिए जल्द से जल्द लोक सेवा आयोग हो, इस इनकी निराकरण तुरंत त्वरित कार्रवाई करना चाहिए और जो भी कैंडिडेट सेलेक्ट हो चुके हैं उनको जल्द से जल्द joining दे देनी चाहिए। साथ ही साथ अगर इसमें किसी प्रकार की विवाद है तो आप लोग नेक्स्ट एग्ज़ाम में आप लोग किसी प्रकार की विवाद को सुलझाएं और जिन कैंडिडेटों की योग्यता न हो तो उन्हें रोकें, परंतु जिसके माध्यम से आप लोगों ने न्यू कैंडिडेटों का फॉर्म फिलअप कराया, उनका एग्ज़ाम भी कराया और परीक्षा में ये लोग पास भी हो गए आपके कटाप के अनुसार, तो आप लोग क्यों इन कैंडिडेटों को परीक्षा से अब joining से क्यों वंचित कर रहे हैं? तो ये पूरी तरह से आप लोगों के परिप्रेक्ष्य में है। आप लोग पूरी पकड़ के साथ आप लोग बनाए रखें और लोक सेवा आयोग के ऊपर आप लोग अपनी बातों को पूरी सत्यता के साथ रखें, आप लोगों की विजय जरूर होगी। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ थे L T G I C के कैंडिडेटों के परिप्रेक्ष्य में। तो मैं आशा करता हूँ कि आप सभी लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक करिए। जो भी न्यू कैंडिडेट हैं और लोक सेवा आयोग हो या माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन आयोग हो, जो भी आर्ट की प्रिपरेशन में लगे हुए हैं वो लोग अभी हाल ही में लोक उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के द्वारा जो 2020 की न्यू वैकेंसी आई हुई है, तो आप सभी कैंडिडेट जो भी असफल हो चुके हैं वो एक बार फिर से इस वैकेंसी में इन्वॉल्व हो सकते हैं। तो आप लोग पूरी सावधानी के साथ फॉर्म को फिलअप करिए और किसी प्रकार की कोई दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you दोस्तों।